Hello dear students, welcome to Nourish Education. आज आपके लिए सेट बी के क्वेश्चन आंसर्स लेकर आई हूँ मैं। I am sorry कि मैं बहुत ज़्यादा लेट हो गई हूँ, बट स्टिल बच्चे रिमाइंड करके मुझे याद दिला देते हैं कि मैम आपको ये वीडियो डालना है। तो ये मेरे पास बना हुआ रखा था लेकिन मैं लेट हो गई। चलो बिगिन करते हैं। How did the rain change, what happened to Lencho's fields? ये क्वेश्चन आंसर्स हैं सेट बी के। तो रेन काय में चेंज हो गई थी? हेल स्टोन्स में चेंज हो गई थी, क्योंकि स्ट्रॉन्ग विंड ब्लो होने लगी थी और बड़े बड़े जो ओले थे, हेल स्टोन्स थे, वो गिरने लगे थे अलॉन्ग विद the rain. और लेंचो के फील्ड को क्या हुआ, दूसरे पार्ट में लिखा है, इसलिए मैंने उसको दूसरे पैराग्राफ में लिखा है। जो सारे क्रॉप्स थे लेंचो के फील्ड के वो डिस्ट्रॉय हो गए थे। अब यहाँ पर आप because of weather condition नहीं भी लिखोगे तो चलेगा, लेकिन बस यहाँ पर आपको ये मेंशन करना है कि Lencho's fields got destroyed. Next देखते हैं, what twin obligation does Mandela mention. Nelson Mandela वाले चैप्टर में ये हम और सेट्स में भी कर चुके हैं। तो पहली जो ऑब्लिगेशन थी, जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, वो थी फैमिली, पेरेंट्स, वाइफ और चिल्ड्रन के प्रति। और दूसरी लाइन में आपको लिखना है obligation to his people, community और कंट्री। तो पहली प्रायोरिटी फैमिली, पेरेंट्स, और दूसरी हो जाती है पीपल, जो हमारे आजू बाजू के लोग हैं, कम्युनिटी है और हमारी कंट्री है। Next, what tells you that Anne loved her grandmother? कहाँ कहाँ पर उसने ग्रैंड मदर के बारे में मेंशन किया है? एन ने लिखा है about her grandmother in her diary, no one knows how often I think of her. मतलब मैं उन्हें कितना प्यार करती हूँ, कितना याद करती हूँ, आज भी उन्हें प्यार करती हूँ। ये सेंटेंस से हमें पता चलता है कि Anne loved her grandmother. तो लव हर वाला जो स्टेटमेंट लिखा है वहां तक आप लिख सकते हैं। उसके बाद आप क्वेश्चन में से लिख दीजिए Anne loved her grandmother. In statement से हमें पता चलता है। नेक्स्ट बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, what is baker called in Goa? तो इसका आंसर है baker is called pedder in Goa. What did baker wear in Portuguese days? तो यहाँ पर दो बार हमको ड्रेस उसके बारे में बताया गया है। एक बार जो ड्रेस पहनते हैं बेकर, वो पोर्टुगीज डेज की बात करते हैं। एक पेक्यूलियर ड्रेस होती थी जिसका नाम था कबाई। उसका जो सिंगल पीस लॉन्ग फ्रॉक रहती थी जो नीज के नीचे तक जाती थी। वैसे एक और ड्रेस की बात करी है, जब ऑथर छोटे थे तब वाली ड्रेस पहना करते थे, वो 3/4 पैंट जो थी वो बात की है। तो ये आपको याद रखना है, पोर्टुगीज ड्रेस में वो सिंगल पीस लॉन्ग फ्रॉक पहनते थे जो नीज तक जाती थी। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं हम क्वेश्चन पर जो है, why didn't Valli get off the bus at the bus station? Bus station पर वल्ली नीचे क्यों नहीं उतरी? क्योंकि वो एक रिस्पॉन्सिबल चाइल्ड थी। वल्ली ने सिर्फ प्लान किया था that she only wanted to ride on the bus. She would spend 30 पैसे, उसने 60 पैसे जैसे तैसे इकट्ठे किए थे मेले में ना जाकर, और उसने 30 पैसे आने जाने के लिए खर्चा किए। Go to town and then come back by the same bus. और उसकी मम्मी के आने के सोने के उठने के पहले वो वापस आ जाएगी, ये उसने प्लानिंग करी थी। उसके पास और कहीं घूमने का या फिर और कहीं मनी स्पेंड करने के लिए नहीं था, ना टाइम था, तो इतना उसने प्लान किया हुआ था। Next, what happened when box was opened in Mijbil?
जब वो बॉक्स खुला था तो मिजबिल ने क्या किया? Midge was out of the box in a flash, मतलब एकदम से, फ्लैश मतलब क्या होता है, जो कैमरे का फ्लैश चमकता है, तो एक झपक में मिजबिल बाहर निकल चुका था। ही डिसअपियर्ड, वो गायब हो चुका था हाई स्पीड में। और there were screws and, और वहां पर लोगों का एकदम से बिल्कुल शोर शराबा होने लगा था फ्लाइट के अंदर। Sight of the food maddened him, ये हमारा चैप्टर फर्स्ट फ्लाइट से है। What does this suggest? Sight of the food मतलब जो फिश उसकी माँ लाई थी सीगल के लिए, उसकी वजह से वो एकदम से पागल हो गया। मैडेंड हिम मतलब मैड होना, मतलब पागल होना। इससे ये सजेशन मिलता है कि सीगल बहुत ज़्यादा हंग्री था, भूखा था, और जैसे ही उसने फूड देखा वो एक्साइटेडली, बहुत एक्साइटेड होकर उसने उस पर जंप किया। The young seagull had been hungry, 24 घंटे से उसने कुछ खाया नहीं था और फूड को देखकर बहुत ज़्यादा वो पागल हो गया था या डेस्परेट हो गया था, जिसकी वजह से उसने छलांग मार दी। और साइट ऑफ the fish क्या था उसके खाने के लिए, उसकी माँ ने उसकी बीक में, मतलब उनकी चोंच में क्या था, एक फिश थी, जिसको पकड़ने के लिए सीगल ने पहली बार अपने पंख स्प्रेड किए। In the poem Dust of Snow what does poet say has changed his mood? तो डस्ट ऑफ स्नो से उनका किस चीज़ से मूड चेंज हुआ? The poet's mood change from that of dismay, dismay मतलब उदासी से, सौरो से जॉय में कन्वर्ट हो गया था। तो पोएट का मूड कैसे चेंज हो गया था? पोएट का मूड दुख से खुशी में बदल चुका था। He was holding the day, वो पूरा दिन सोच रहे थे कि वो कितने दुख में हैं, लेकिन जैसे ही डस्ट ऑफ स्नो उनके ऊपर गिरा उनकी चेहरे पर खुशी आ गई। In the poem the ball poem what does in the world of possession mean? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वर्ल्ड ऑफ पोजेशन का मतलब क्या होता है? ये बॉल पोएम से लिखा है, किसकी पोएम है ये? I think आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए ये किसने लिखी है। मैंने ट्रिक बताई है, अगर आपने नहीं देखी है तो वो ट्रिक जाकर देखें तो आपको सारे पोएट्स नेम याद हो जाएंगे। तो ये कमेंट आपको करके बताना है कि बॉल पोएम किसने लिखी है। Here in the world of possession मतलब क्या होता है? World where everything and every action is made to possess something. कुछ ना पोजेशन मतलब होता है हमारी संपत्ति। तो यहाँ पर पूरी जो दुनिया है कुछ ना कुछ चीज़ें उनको चाहिए, जैसे लैंड है वो मेरा है, प्रॉपर्टी मेरी है, मनी है, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं एक चीज़ का पोजेशन दिखाती हैं, मतलब मालिकाना हक जो होता है वो दिखाती हैं, उसका मतलब होता है world of possession. What happened to the house when tree move out of it? ये ट्रीज पोएम से लिया है। जब ट्रीज बाहर निकलते हैं हाउस के तो ग्लास जो है वो टूट जाता है और वहाँ पर जो लीव्स की स्मेल है या लिचन्स जो है ना, जो वहाँ पर ग्रीन कलर की लगी हुई है लिचन्स, उनकी जो खुशबू है, महक है, वो घर के अंदर तक आ जाती है। तो ये हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट आते हैं, why did Mrs hall, ये 13 क्वेश्चन है, why did Mrs Hall find the scientist eccentric? मतलब अजीब क्यों लगा उनको मिसेस हॉल को, जो लैंड ओनर थी, जब वो कोई से टाउन में आया था, आई से कुछ नाम था वो टाउन का, उस टाउन में आया था और उसने लोकल वहाँ पर रेसिडेंस ले लिया था, एक होटल ले लिया था, लॉजिंग कर ली थी, तब मिसेस हॉल मिली थी उसे।
मिसेस हॉल को वो साइंटिस्ट एक्सेंट्रिक इसीलिए लगा क्योंकि अपीयरेंस उसकी कॉमन नहीं थी, उसके मुंह पर बैंडेजेस लगी हुई थी, उनके फोरहेड पे डार्क ग्लासेस पहने हुए थे, एक नकली नोज उन्होंने लगाई हुई थी, विस्कर्स मतलब होता है दाढ़ी, बिग बुशी साइड दाढ़ी थी उनकी, और एक लार्ज हैट पहना हुआ था जो नॉर्मल कोई इंसान के लिए मतलब अलग अजीब लग रहा था, इसीलिए उनको भी वो पर्सन अजीब लगा। और उन्होंने इवन ये भी कहा था कि वो नहीं चाहते कि इपिंग, जो जगह का नाम था वो था इपिंग, वो यहाँ पर तन्हाई की तलाश में आए और वो नहीं चाहते कि कोई उन्हें यहाँ पर डिस्टर्ब करे। अब why was Bholi's father worried about her? भोली के पिता उसके लिए चिंतित क्यों थे? क्योंकि उसकी ना तो कुछ गुड लुक्स थी ना इंटेलिजेंस थी, मतलब ब्रेन से भी वो नहीं थी बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट और दिखने में वो वैसे ही सांवली थी। He did not know he would find, और उन्हें हमेशा चिंता रहती थी कि कभी उसके लिए एक अच्छा दूल्हा वो ढूंढ पाएंगे या नहीं। आपको इतना लिखना है बस, Bholi's father was worried about her as she had neither good looks nor intelligence, इतना काफ़ी है। What did Hari get from Anil in return for his work? ये चैप्टर, ये हरी जो चोर रहता है अनिल के घर पर काम करता है, तो उसे उसके बदले में क्या मिलता था? हरी को वहाँ पर रहने के लिए जगह मिली थी, मतलब got a place to live at and food to eat, और खाना मिलता था। अनिल ने उसे इवन ये भी कहा था कि वो उसे पढ़ाएगा, उसको एक अपना नाम, राइट his name, नाम लिखना सिखाएगा, कुछ सेंटेंसेस सिखाएगा और इवन एडिशन मतलब जोड़ घटाना भी सिखाएगा। तो मेनली वैसे आपको यहाँ पर ये मेंशन करना है कि उसे वहाँ पर रहने के लिए जगह मतलब place to live and food to eat मिलता था और इवन वो उसे पढ़ाता था। Who does Lencho think has taken rest of the money? What is irony in the situation? Lencho को क्या लगता था? तो ये अपन शॉर्टन अप करके लिखते हैं कि लेंचो को लगता था कि पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ ने उसका जो बचा हुआ रिमाइंडर मतलब होता है बचा हुआ पैसा जो है, क्योंकि 70 पैसे दिए हैं और उनने गॉड से डिमांड 100 पैसे उसकी करी थी। तो आप यहाँ पर सिर्फ ये मेंशन करो, Lencho thinks that the post office employees, जिनके लिए उसने एक टर्म यूज किया है bunch of crooks, have taken the remainder of cash, इतना काफ़ी है। ये आप भले ही 70 पैसों और 100 पैसों मेंशन मत करिए। लेंचो is certain that उसने ये सोचा कि गॉड ने कोई मिस्टेक कर नहीं सकते, इसीलिए पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ ने ही पैसा दिया है। और एक और इसमें सेकेंड पार्ट है, what is irony in the situation, मतलब यहाँ पर दुखित बात ये है कि लेंचो सस्पेक्ट्स, उन्हीं लोगों पर वो शक कर रहा है, सस्पेक्ट करना मतलब शक कर रहा है, वही लोग जिन्होंने उसकी मदद की। तो नीड तक आप लिख दोगे तो यहाँ पर आंसर काफ़ी है। The irony during the situation is that Lencho suspect the exact same people that helped him in his time of need, इतना काफ़ी है। He calls them a bunch of crooks, ये वर्ड आप मेंशन कर सकते हैं, है ना, बस इतना आप लिख दीजिए, ये वाले आंसर में काफ़ी है, सफिशिएंट है। नेक्स्ट इसके और में दिया हुआ है give a pen portrait of Goan village baker. ये बहुत ईजी है और इम्पॉर्टेंट भी है। बेकर के ऊपर मैंने पूरा चैप्टर बनाया हुआ है, अगर आप लगे तो मेरा वो वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। A baker had not important place, had an important place, वहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट प्लेस आएगा, ठीक है, हैड not नहीं आएगा, वहाँ पर इम्पॉर्टेंट प्लेस था उसका।
ठीक है। In the village life of Goa marriage gifts meaningless थे बिना उनकी बोल ब्रेड के। बोल जो स्वीट ब्रेड है, केक्स और बॉलिनास जो क्रिसमस और दूसरे फेस्टिवल्स पर बनाई जाती थी। और कबाई जो उनकी single piece long frock design है वो आप मेंशन कर सकते हो, ये अपन ने पहले भी क्वेश्चन में कर लिया है। तो मेनली यहाँ पर कोई भी मैरिज सेरेमनीज उनके बनाए हुए बोल ब्रेड या केक्स या बोलिनास के बिना अधूरी थी। नेक्स्ट देखते हैं central idea of poem Fire and Ice. तो यहाँ पर आपको फायर और आइस दोनों का मीनिंग बताना है। यहाँ पर सेंट्रल आइडिया क्या है, सबसे पहले रॉबर्ट फ्रॉस्ट मेंशन कर दीजिए कि it is very interesting poem which is written by Robert Frost, या उसके राइटर हैं, पोएट हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट। यहाँ पर स्पीकर किस बात पर फोर्स कर रहे हैं that it will be, जो हमारा वर्ल्ड है वो किसी ना किसी तरीके से डिस्ट्रॉय होगा या फायर से या आइस से। बस पहला पैराग्राफ आप यहाँ हाइपोथेटिकल वर्ड भी नहीं यूज़ करके ये लिख सकते हैं कि speaker is asserting that world will be destroyed. यहाँ इट की जगह आप वर्ल्ड मेंशन कर दो, world will be destroyed either by, यहाँ इट की जगह आप मेंशन कर सकते हो world, world will be destroyed either by fire और बाय आइस। यहाँ पर इतना मेंशन करते हैं। फिर central idea around which the entire poem revolves is that only, क्या चीज़ से ये हमको मतलब फ़ायदा हो सकता है, हम वर्ल्ड को बचा सकते हैं कि love, equality and mutual understanding ही हमारे वर्ल्ड को, सिंपैथी फॉर वन अनदर, ये ही हेल्प कर सकती है कहीं ना कहीं वर्ल्ड को बचाने में या शांति लाने में। बस इतना मेंशन करना है आपको। स्क्रीनशॉट लेके आप आंसर याद कर सकते हैं या लिख सकते हैं। Next, in the end of the lesson Mrs Pumphrey says this is triumph of surgery, why? तो मिसेस पेम्परे वाले चैप्टर से भी हर बार क्वेश्चन आया है, ट्रियम्फ ऑफ सर्जरी क्यों कहा गया है? क्योंकि 2 वीक्स में ट्रिकी रिकवर्ड हो गया था कम्प्लीटली और अब ट्रांसफॉर्म हो गया था एक हार्ड मसल्ड एनिमल, मतलब अच्छा एक्टिव एनिमल बन गया था वो डॉक्टर की वजह से। When Tricki saw her it leapt, जैसे ही ट्रिकी ने उन्हें देखा वो उनकी गोद में जाकर बैठ गया और उनका फेस लिक करने लगा। तो जब वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गई थी और टीयर्स उनकी आंखों से निकले, तब उन्होंने ये चीज़ बोली कि ये ट्रियम्फ ऑफ सर्जरी है। ट्रियम्फ मतलब होता है विक्ट्री, मतलब जीत, और सर्जरी की जीत है क्योंकि सर्जरी सक्सेसफुल हो गई, अब वो एक एक्टिव कुत्ता बन चुका था, पहले वो बहुत ज़्यादा हेल्दी था। नेक्स्ट देखते हैं what was cause of Matilda's ruin. तो मातिल्दा के नष्ट होने का क्या रीज़न था? Cause of was her longing for a life of luxury. अगर पहले से ही उसकी डिमांड कम होती, उसकी इच्छाएं इतनी बड़ी बड़ी नहीं होती, वो ज़्यादा एक्सपेक्टेशन कर रही थी अपनी लाइफ से, अगर वही नहीं होती तो शायद वो इतना सफ़र नहीं करती। पावर्टी उसको पहले से थी, मतलब गरीबी थी, उसकी जो वॉल्स थी उनको देखकर उसे बहुत ज़्यादा मतलब डिप्रेशन में जाने लगी वो, और वॉर्न चेयर्स जो थी वो उसको अच्छी नहीं लगती थी। ये सारी चीज़ें उसे टॉर्चर करती थी और गुस्से में रखती थी। वो हमेशा अपनी लाइफ से डिससेटिस्फाई रहती थी, अनहैप्पी रहती थी और हमेशा एक अच्छी ज़िंदगी, लग्जूरियस मतलब रईसी वाली ज़िंदगी इमेजिन करती थी। तो I hope यहाँ से तक आपका सेट भी कंप्लीट हो गया है। ऑल the best students आपको इन सब के लिए।